दोस्तों, आए दिन exam में काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जिसको सॉल्व करने में आप लोगों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ता होगा। तो ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करवाने हम आप लोगों के लिए पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन का जो सीरीज चला रहे हैं, उसमें हम लोगों ने सेट नंबर चौदह तक देख लिया है। आज हम लोग सेट नंबर पंद्रह को सॉल्व करेंगे। अगर आपने पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा और अपने दोस्तों से अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और भी अच्छे अच्छे नए वीडियोज़ बनाने के। और दोस्तों, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारी आने वाली सारी महत्वपूर्ण वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेट को। आज के सेशन का पहला प्रश्न है, किसी राज्य का राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? दोस्तों, किसी भी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों, राज्यपाल की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और राज्यपाल अपना त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही देता है। काफ़ी अच्छा प्रश्न था ये, तो इसको याद रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो दोस्तों, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, जो कि उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, इसके द्वारा स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों, यह अधिनियम पारित तो हुआ था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, लेकिन अगर पूछा जाए कि प्रभावी कब हुआ था, तो आपको याद रखना है यह प्रभावी हुआ था एक जून उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को। ठीक है, याद रखिएगा ये। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन मुद्रास्फीति के कारण लाभ की स्थिति में होता है? दोस्तों, लाभ की स्थिति में मुद्रास्फीति के कारण ऋणी होता है, यानी कि जो ऋण लेता है, और व्यापारी वर्ग होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों, मुद्रास्फीति में मुद्रा का मूल्य कम हो जाता है और वस्तु की कीमत बढ़ जाती है, जिसकी वजह से व्यापारी वर्ग को लाभ होता है और मजदूर के मजदूरी भी कम जाता है। तो इसका सही आंसर एक और दो हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य में ब्लू बेबी सिंड्रोम किसकी अधिकता के कारण होता है? दोस्तों, मनुष्य में ब्लू बेबी सिंड्रोम नाइट्रेट की अधिकता की वजह से होता है। किसमें होता है? नाइट्रेट की अधिकता की वजह से। जब ब्लड में नाइट्रेट की नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है तो उसे ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है और ये छः माह से नीचे के बच्चे में देखने को मिलता है। ठीक है, कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई नामक रोग होता है, जबकि पारा की अधिकता से मिनी माता रोग होता है। आपको याद रखना है इस क्वेश्चन को, काफी अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न है, पीयूष ग्रंथि का नियंत्रण नियंत्रक है। तो दोस्तों, पीयूष ग्रंथि का नियंत्रक हाइपोथैलेमस ग्रंथि होता है। कौन सा ग्रंथि होता है? हाइपोथैलेमस होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इंडियन लीग किसके द्वारा स्थापित की गई थी? दोस्तों इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष के द्वारा 1875 ईस्वी में स्थापित की गई थी। कब की गई थी? 1875 ईस्वी में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शिशिर कुमार घोष। अब पूछे कि इंडियन लीग का उद्देश्य क्या था, तो दोस्तों इस या इंडियन लीग की स्थापना भारतीयों में राष्ट्रीयवादी की भावना को जगाने के उद्देश्य से स्थापित किया गया था, याद रखना है आपको। अगर आपसे पूछे इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी, तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 ईस्वी में सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आए दिन exam में देखने को मिलता है, तो आपको याद रखना है। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा 1876 ईस्वी में, जबकि इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष के द्वारा 1875 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाने की अनुशंसा कब की गई थी? दोस्तों दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाने की अनुशंसा 1843 ईस्वी में की गई थी। उस समय पूछा जाए कि गवर्नर जनरल कौन था, यानी किस गवर्नर जनरल के काल में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था, तो आपको याद रखना है लॉर्ड एलनबरो के शासनकाल में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था और वो ईस्वी था 1843, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है, बेलोड्रम का संबंध किस खेल से है? दोस्तों बेलोड्रम का संबंध साइकिलिंग से है। किससे है? साइकिलिंग से। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, साइकिलिंग। अगला प्रश्न है, मेंडलीफ द्वारा बनाया गया आवर्त सारणी में दीर्घ आवर्त की संख्या किस आवर्त को दिया गया है? दोस्तों दीर्घ आवर्त की संज्ञा आवर्त नंबर चौथा, पांचवा, छठा और सातवां है, तो इसमें सातवां तो ऑप्शन में है नहीं, तो है चौथा, पांचवा, छठा, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, तीन और चार, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? चलिए देखते हैं। पहला है अनुच्छेद 40, जिसमें ग्राम पंचायतों के गठन का वर्णन किया गया है, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरा है अनुच्छेद 44, जिसमें समान नागरिक संहिता का वर्णन किया गया है, ये भी सही है। तीसरा है अनुच्छेद 42, जिसमें काम की न्याय संगत और मनो मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध किया गया है, जो कि बिल्कुल सहायता है। काम में न्याय संगत रहेगा, मनोचित दशा में तथा प्रसूति सहायता दी जाएगी।
तो ये भी सही सुमेलित है। चौथा है अनुच्छेद इक्यावन। अनुच्छेद इक्यावन में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने की बात की गई है, ना कि कार्यपालिका से न्यायपालिका की पृथक्करण। तो ये गलत हो जाएगा। किसकी बात की गई है? ध्यान रख रहा है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना अनुच्छेद इक्यावन में कहा गया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि यही सुमेलित नहीं है और पूछ रहा था इसमें प्रश्न में कि सुमेलित कौन सा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद इक्यावन सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है, पसीने की ग्रंथि का मुख्य कार्य है। तो दोस्तों पसीने की ग्रंथि का मुख्य कार्य शरीर के तापमान पर नियंत्रण रखना है। क्या है? शरीर के तापमान पर नियंत्रण रखना तथा शरीर में जल और लवण का संतुलन भी बनाए रखना पसीने की ग्रंथि का कार्य है। अगर दोनों चीज में से जो भी ऑप्शन में दिया रहेगा तो वो हो जाएगा, और अगर दोनों चीज रहेगा यानी शरीर में जल और लवणता का संतुलन बनाए रखना और शरीर के तापमान को नियंत्रण रखना, ये दोनों रहेगा तो दोनों सही आंसर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? दोस्तों यहाँ बड़ी कोशिका का जो तात्पर्य है वो लंबाई से है, तो इसमें सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका कोशिका हो जाएगा। ठीक है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तंत्रिका कोशिका। ये सबसे लंबी कोशिका है। यहाँ पे बड़ी का तात्पर्य लंबाई से है, इसीलिए ये सही हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसे नॉर्मल सबसे बड़ी पूछा जाए तो सबसे बड़ी महिलाओं में पाई जाने वाली अंडाणु जो है वो सबसे बड़ी कोशिका हो जाएगा। और सबसे छोटा कोशिका की बात करें तो पुरुष में जो शुक्राणु पाए जाते हैं, जो स्पर्म होते हैं, वो सबसे छोटी कोशिका होती है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ये भी कई बार exam में देखने को मिला है, तो आपको ये क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता भारत की सर्वाधिक प्राचीन सभ्यता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता का भारत में सबसे बड़ा स्थल है? तो दोस्तों ये पूछ रहा है कि भारत में सबसे प्राचीन सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता में जो सबसे बड़ा स्थल है वो कौन सा है? मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा स्थल है, नो डाउट आप सब जानते होंगे, लेकिन ये पाकिस्तान में पड़ता है। जो हिंदुस्तान में पड़ता है सबसे बड़ा स्थल वो राखीगढ़ी है, जो कि हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राखीगढ़ी। ठीक है, अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मुख्यतः किस कारण से असफल रही? दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इसलिए असल असफल रही थी क्योंकि उस समय नेतृत्व का अभाव था। कोई भी बड़ा नेता ऐसा नहीं था जो इस क्रांति को का नेतृत्व कर सके, तो नेतृत्व का अभाव था। किसी भी सामान्य योजना या केंद्रीय संगठन की कमी थी, यह केंद्र लेवल पर नहीं हुआ था, इसमें कुछ निजी स्वार्थ की वजह से भी लोग जुड़े थे, जिसकी वजह से भी यह क्रांति अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही थी और इसके प्रभाव का सीमित क्षेत्र होना, सीमित क्षेत्र में ही हुआ था यह क्रांति। तो ये सभी ऑप्शन में जो दिए हुए हैं उपयुक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल के काल में सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में किया गया था? दोस्तों इसमें पूछा है सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कब हुआ था, तो आपको याद रखना है लॉर्ड एलनबरो के समय में सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में हुआ था। लेकिन अगर आपसे ये पूछे कि सिंध ने सहायक संधि किसके समय में की थी, तो लॉर्ड ऑकलैंड के समय में सिंध ने सहायक संधि किया था। ठीक है, याद रखिएगा आप दोनों दोनों चीज़ों को, तो ये दोनों चीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध है। दोस्तों इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध शेयर बाजार से, किससे है? शेयर बाजार से। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एल के झा समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो दोस्तों एल के झा समिति का संबंध अप्रत्यक्ष कर से है। किससे है? अप्रत्यक्ष कर से। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के निम्नलिखित में से किस समिति के अध्यक्ष थे? तो दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रक्रिया नियम समिति, संचालन समिति तथा वित्त एवं कर्मचारी समिति, इन तीनों के अध्यक्ष रहे थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहे थे। अगला प्रश्न है, जरा दृष्टि दोष के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जरा दृष्टि दोष के निवारण के लिए बायोफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? बाईफोकल लेंस का। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं गुजरती? इसमें से क्या कहा गया? नहीं गुजरती है कौन से देश से? तो दिए गए ऑप्शन के हिसाब से ब्राजील से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जबकि बहामास, लीबिया और यूएई इन तीनों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची में जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के प्रावधान है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इन अनुसूची के अंतर्गत नहीं आता है? दोस्तों छठी अनुसूची के में जनजातीय क्षेत्र के प्रावधान किए गए हैं और इसमें टोटल चार राज्य आते हैं। अब ये चार राज्य कौन कौन से हैं? तो यह है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। कौन कौन से है? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इसमें से कौन सा नहीं हो जाएगा? ये मणिपुर नहीं होगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मणिपुर छठी अनुसूची के अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कथनों को सुमेलित करें, यानी कि मिलान करना है। एक तरफ व्यक्ति दिया हुआ है जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जुड़े हुए थे और दूसरी तरफ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्या क्या नाम दिया गया है वो बताया गया है। तो चलिए देखते हैं। पहला है डिजरैली। डिजरैली ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय विद्रोह कहा था। क्या कहा था? राष्ट्रीय विद्रोह। जबकि टी आर होम्स ने इसे बर्बरता और सभ्यता का युद्ध कहा था। किस क्या कहा था? बर्बरता और सभ्यता का युद्ध टी आर होम्स के द्वारा कहा गया था। वहीं बी डी सावरकर के द्वारा इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की बात कही गई थी, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की उपाधि दी गई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को। तो वहीं कर्नल रिज के द्वारा धर्मो धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध कहा था। तो इसका सही सुमेलन क्या हो जाएगा? हो जाएगा बी, ए, डी और सी, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वर्ष 1946 के कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था, निम्नलिखित में से कौन सा इसका सदस्य नहीं था? दोस्तों 1946 में जो कैबिनेट मिशन गठन हुआ था उसमें तीन जो मंत्री थे वो थे पैथिक लॉरेंस, स्टीफन क्रिक्स और एवी अलेक्जेंडर, जिसमें पैथिक लॉरेंस उसके अध्यक्ष थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, John Simon इसमें नहीं थे। जॉन साइमन साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे। ठीक है, आपको याद रखना है, ये काफी अच्छा प्रश्न है ये। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? दोस्तों प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा हम्बोल्ट जलधारा है। कौन सा है? हम्बोल्ट। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर का समकालीन था? तो दोस्तों सिकंदर के समकालीन घनानंद था। कौन था? घनानंद। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गया अधिवेशन 1922 में किस प्रवर्तनवादी नेताओं ने त्यागपत्र दे दिया था? दोस्तों चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने गया अधिवेशन 1922 में त्यागपत्र दिया था। अब ये त्यागपत्र दिया क्यों था? तो इस अधिवेशन के दौरान ब्रिटिश मंत्रिपरिषद में प्रवेश लेने का प्रस्ताव पारित हुआ था, जिस वजह से चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने त्यागपत्र दे दिया था। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर दो और तीन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि कोई संसद सदस्य सदन के अनुमति के बिना सदन की सभी बैठकों से कितने दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो सदन उसका पद रिक्त घोषित कर देता है। तो दोस्तों जब कोई संसद से कोई भी सांसद साठ दिन से अधिक अगर गायब रहता है, किसी भी बैठक में वो उपस्थित नहीं होता है, तो उसे उसके पद से हटा दिया जाता है, उसके पद को रिक्त कर दिया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साठ दिन से अधिक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिनिधित्व का सिद्धांत अथवा प्रतिरूप नहीं है? दोस्तों इसमें जो सर्वसम्मति है वो किसी भी प्रतिनिधित्व का सिद्धांत अथवा प्रतिरूप नहीं है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व बाजार में यदि किसी देश की मुद्रा की आपूर्ति की अपेक्षा मांग अधिक होती है तो उस मुद्रा को कहा जाता है। तो दोस्तों ऐसे मुद्रा को जो कि किसी भी देश की मुद्रा की आपूर्ति उसकी अपेक्षा उसकी मांग यानी कि जितना मुद्रा है उससे ज़्यादा अगर मांग हो जाए तो ऐसी मुद्रा को दुर्लभ मुद्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्लभ मुद्रा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप इसमें से कौन सा है? दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक फॉर्मूला होता है C A S O four one upon two H two O. तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, C A S O four one upon two यानी हाफ एच टू ओ। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में पित्त रस का निर्माण कहाँ होता है? दोस्तों पित्त रस का निर्माण मानव शरीर में यकृत में होता है। किसमें होता है? यकृत में पित्त रस का निर्माण होता है, लेकिन ये रहता कहाँ है? तो ये जमा होता है पित्ताशय में। निर्माण होता है यकृत से, जमा होता है पित्ताशय में। याद रखिएगा, कंफ्यूज मत करिएगा, इसमें कभी-कभी कंफ्यूजन होता है और ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यकृत। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा असत्य फल का उदाहरण है? तो दोस्तों असत्य फल का उदाहरण सेब और नाशपाती है। कौन सा है? सेब और नाशपाती। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एक और तीन असत्य फल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? इसमें से पादप हार्मोन कौन कौन सा है? तो एब्सिसिक अम्ल ये भी पादप हार्मोन है, जिब्रेलिन, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, ये चारों के चारों जो हैं ये चारों पादप हार्मोन है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी पादप हार्मोन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सब्जियों का जड़ खाया नहीं जाता है? इसमें से कौन सा सब्जी है दिए गए ऑप्शन में जिसका जड़ नहीं खाया जाता है? तो दोस्तों आलू का जड़ नहीं खाया जाता है, क्योंकि आलू जो है वो तना है। क्या है? तना। और तना क्यों है? तो इसमें एंटी नोड और नोड दोनों होते हैं, जिसकी वजह से आलू तना है। तो तना को, तना यानी ए ऑप्शन नंबर ए आलू का जड़ नहीं खाया जाता है, जबकि गाजर, शलजम और चुकंदर ये सभी का जड़ ही खाया जाता है। अगला प्रश्न है, सल्फ्यूरिक अम्ल बनने की संपर्क विधि में किसका उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है? तो दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल बनने में संपर्क बनने की संपर्क विधि में प्लेटिनम चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? प्लेटिनियम चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। चलिए देखते हैं। पहला है आवेग। आवेग का मात्रक होता है न्यूटन सेकेंड। क्या होता है? न्यूटन सेकेंड आवेग का मात्रक होता है। कार्य का मात्रक जूल होता है, दाब का होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और बल का होता है न्यूटन।
तो इसका सही कौन सा हो जाएगा? इसका हो जाएगा तीन, एक, चार और दो, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लोलक की काल अवधि निर्भर करती है। दोस्तों लोलक की काल अवधि उसकी लंबाई पर निर्भर करती है। किस पर करती है? उसकी लंबाई पर निर्भर करती है। अगर लोलक की लंबाई बढ़ा दी जाए तो उसकी काल अवधि भी बढ़ जाएगी और लोलक की लंबाई अगर घटा दी जाए तो उसकी काल अवधि भी घट जाएगी। तो इसके लंबाई पर निर्भर करती है इसका काल अवधि। अगला प्रश्न है, प्रकाश की प्रकृति होती है। तो दोस्तों प्रकाश एक प्रकार का तरंग भी है और कण भी है। तो प्रकाश की प्रवृत्ति तरंग एवं कण दोनों के समान होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें से कौन सा कथन असत्य है ये पूछ रहा है, तो चलिए देखते हैं। पहला है महावीर यानी जिसका नाम मोलम भी है, मोलम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये गोवा में स्थित है, जो कि बिल्कुल सही सुमेलित है। दूसरा है रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान अंडमान और निकोबार में स्थित है, जो कि बिल्कुल सही है। तीसरा है माउलिंग नेशनल पार्क, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ये भी सही है। चौथा है इटाकी नेशनल पार्क। दोस्तों इटाकी नेशनल पार्क मणिपुर में ना होकर नागालैंड में स्थित है। कहाँ स्थित है इटाकी नेशनल पार्क? नागालैंड में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो चलिए देखते हैं। पहला है डाउन्स। डाउन्स में पाई जाने वाली घास की मैदान जो है वो शीतोष्ण कटिबंधीय बंधीय है, जो ना कि उष्ण कटिबंधीय। कौन सा है? शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है डाउन्स का मैदान, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है डाउन्स घास का मैदान और यह शीतोष्ण घासीय मैदान है। तो यही गलत हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। स्टेपीज ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, सेलवास उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है और टेगा जो है यह भी शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। बाकी सभी सही सुमेलित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? चलिए देखते हैं। पहला है अलमाटी बांध। दोस्तों अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर है, बिल्कुल सही है। गांधी सागर बांध चंबल नदी पर स्थित है। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है, ये दोनों सही सुमेलित है। चौथा है इडुक्की बांध। दोस्तों इडुक्की बांध पेरियार नदी पर है, ना कि कावेरी नदी पर। किस नदी पर है? पेरियार नदी पर। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पेरियार नदी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थल रुद्ध देश है? दोस्तों स्थल रुद्ध यानी कि लैंडलॉक देश। दोस्तों लैंडलॉक कंट्री हंगरी है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हंगरी। अगला प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के जो प्राचीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, लेकिन नवीनतम खोज हुई है, वो हुआ है लोहरादेव, जो कि उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर नगर जिले में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में पड़ता है लहुरादेव, जहाँ पे कृषि का नवीनतम खोज हुआ, कृषि साक्ष्य का जो प्राचीनतम साक्ष्य था कृषि का, उसका नवीन खोज लोहरादेव में हुआ है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप किस जगह से मिले? दोस्तों मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप बनवाली से मिले हैं। कहाँ से मिले हैं? बनवाली से। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बनवाली, जो कि हरियाणा में पड़ता है। अगला प्रश्न है, ईसा की छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर कौन सा था? तो दोस्तों ईसा पूर्व में जो छठी शताब्दी थी उस समय भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर मगध था। कौन सा था? मगध, जिसकी राजधानी राजगीर हुआ करती थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मगध। अगला प्रश्न है, जैन धर्म में महावीर के द्वारा ज्ञान प्राप्ति को क्या कहा जाता है? तो महावीर के द्वारा जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसे कैवल्य कहते हैं। क्या कहते हैं? कैवल्य। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों महावीर को ज्ञान की प्राप्ति राजगीर में के जाम्भिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के किनारे किनारे साल वृक्ष के नीचे हुई थी। ठीक है, याद रखना है आपको, जिसे कैवल्य कहते हैं। अगला प्रश्न है, लिंगराज मंदिर की नींव डाली गई थी। दोस्तों लिंगराज मंदिर की नींव ग्यारहवीं शताब्दी में ययाति केसरी जो सोमवंशी राजा थे इसके द्वारा इसकी नींव रखी गई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ययाति केसरी ने नींव रखी थी लिंगराज मंदिर की। अगला प्रश्न है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए थे? क्या किए थे? पारित किए गए थे पूछ रहा है। तो ये हो जाएगा कराची अधिवेशन 1931 ईस्वी में पहली बार मौलिक अधिकार से संबंधित प्रस्ताव को पारित किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हॉट मनी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? दोस्तों सबसे पहले आप जान लीजिए कि हॉट मनी होता क्या है। तो हॉट मनी ऐसे मनी को कहते हैं जिसमें बहुत तेजी से निवेश और निकासी होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। विदेशी पोर्टफोलियो निवेश को हॉट मनी शब्द के प्रयोग, हॉट मनी शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? इसमें से कौन सा राष्ट्र है जो बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मालदीव। यह बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है। बिम्स्टेक में टोटल सात सदस्य हैं और मालदीव इसमें शामिल नहीं है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आप हमें कमेंट में बताइए बिम्स्टेक में कौन-कौन से देश शामिल है। तो दोस्तों हमारा आज का सेशन यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा, अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद।